तो आज हम बनाएंगे बहुत ही करारे और मज़ेदार muli ke paraathe. अगर आप इस video को पूरा फॉलो करेंगे ना तो आपके जो पराठे हैं वो कभी फटेंगे नहीं और टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब निकल के आएगा पराठे का। इसलिए video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जैसे कि आप देख ही रहे होंगे कि हमारा जो स्टफिंग है कितनी अच्छी तरीके से पराठे में स्प्रेड हो गया है। तो muli ke paraathe बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। साथ ही इसमें डाल देंगे लगभग आधा चम्मच नमक और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर ऐड करने से ना हमारा डो में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, वो फीका फीका नहीं लगेगा आपको। उसके बाद डाल दिया है एक बड़ा चम्मच ऑयल, मिक्स कर दीजिए और फिर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका आटा लगा लेंगे। पराठे के लिए यहाँ पे हमें बहुत ही नरम आटे की ज़रूरत है और थोड़ा सा आटा गूंद लेना, उसके बाद फिर से एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दीजिए और अच्छे से गूंद लीजिए इसे। यहाँ पे हमारा आटा लगकर तैयार है। इसे हम ढककर रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हम अपनी स्टफिंग रेडी करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ की मूली ली है, जिसे अच्छे से धोकर उसका जो स्किन है उसे छील लिया है और फिर हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तरीके का एक छोटा सा ग्रेटर आता है, आप उससे भी ग्रेट कर सकते हैं या फिर जो बड़ी वाली छन्नी आती है ना बड़े साइज़ की, वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें मोटा-मोटा बिल्कुल ग्रेट नहीं करना है, बहुत ही पतला होना चाहिए। जो मूली है ना उसमें बहुत ही ज़्यादा पानी होता है। हम इसे डायरेक्टली अगर यूज़ कर लेंगे ना तो फिर हमारा paratha अच्छे से स्टफ़ ही नहीं हो पाएगा। इसीलिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें और नमक डालते ही मूली अपना सारा पानी छोड़ देगी। तो आप चाहे तो इस तरह हाथों से निचोड़ कर पानी निकाल सकते हैं या फिर मलमल के कपड़े में इसका पानी सारा अच्छे से निकल जाएगा। अब इसे और भी tasty बनाने के लिए इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे अदरक डाला है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया था। फिर डालेंगे हल्दी पाउडर, चुटकी भर हींग, कटी हुई हरी मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, आमचूर पाउडर और नमक। नमक ज़रा ध्यान से ही डालिएगा क्योंकि हमने आटा लगाते वक्त भी उसमें नमक ऐड किया था। और लास्ट में डाला है इसमें ढेर सारा हरा धनिया। अब बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपकी बाइंडिंग कंसिस्टेंसी नहीं आ रही है, बहुत ही गीला गीला लग रहा है ना मिक्सचर, तो आप चाहे तो इसमें आलू डाल सकते हैं या फिर भुना हुआ बेसन भी ऐड कर सकते हैं इसमें, ताकि हमारे पराठे का टेक्सचर बहुत ही अच्छा बनकर रेडी हो। अब हमने जो आटा लगाया था ना वो बहुत अच्छे से सेट हो गया है। उसमें से एक छोटी सी लोई ले लेंगे तोड़कर और इस तरीके से उसे एक बोल का शेप दे देंगे। इन शॉर्ट हम सेंटर में जगह बना रहे हैं ताकि हम अपना स्टफिंग डाल सकें। और जितना हमने आटा लिया था ना उतने ही साइज़ का हम यहाँ पे स्टफिंग भी यूज़ करेंगे, तभी तो टेस्ट आएगा पराठे में, वरना हमारा paratha बिल्कुल फीका फीका लगेगा।
अब सब तरफ से इसे एक साथ ले लेंगे आटे को और हमारा जो स्टफिंग है अच्छे से भर देंगे अंदर। अब इसे हम हल्के हाथ से स्प्रेड कर लेंगे ताकि हमने जो मसाला स्टफ़ किया था ना मूली का, वो चारों कोनों में अच्छी तरीके से स्प्रेड हो जाए। अब हम दोनों तरफ से सूखा आटा लगा लेंगे और फिर से एक बार इसका थोड़ा साइज़ बढ़ा लेंगे दोनों हाथों की मदद से। इस तरीके से कर सकते हैं या फिर नीचे रख के इस तरीके से दबा दीजिए हल्के हाथों से। फिर बेलन की मदद से इसे बेल लीजिए। अगर आपको ड्राई लगे तो बीच में सूखा आटा भी छिड़क सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा पतला या बहुत ही ज़्यादा थिक मत बेलिएगा यहाँ पे, बिल्कुल मीडियम साइज़ का आटा बेल लीजिए इस तरीके से। अब हमारे पराठे को सेकने के लिए मैंने यहाँ पे लोहे का तवा लिया है, इसलिए इसे हम कुछ ड्रॉप ऑयल डालकर ग्रीस कर लेंगे, वरना होगा ये हमारा जो paratha है ना वो चिपक जाएगा तवे पर। लेकिन अगर आप नॉन स्टिक पैन यूज़ कर रहे हैं ना तो ये झंझट करने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही एक तरफ थोड़ा सिक जाए इसे हम पलट देंगे और फिर मैं यहाँ पे घी अप्लाई कर रही हूँ। आपने देखा मैंने किस तरीके से घी अप्लाई किया है? पहले मैंने साइड में डाला था और फिर सेंटर में। इसकी वजह से जो साइड है ना वो कितने अच्छी तरीके से गोल्डन कलर के हो गए हैं और यही बाद में जाकर बिल्कुल क्रिस्पी बन के रेडी होते हैं। दोनों तरफ से मैंने थोड़ा सा साइड में डाल दिया था घी और थोड़ा सेंटर में डाल दिया है और इस तरीके से प्रेस कर कर के हम पका लेंगे अच्छे से। और हाँ, पकाते वक्त इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाइएगा। यहाँ पे हमारे बहुत ही tasty और करारे पराठे बनकर रेडी हैं। आप चाहे तो इसे कोई सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, दही के साथ एंजॉय कीजिए, अचार के साथ खाइए, या फिर अगर कुछ भी नहीं है ना इसके साथ खाने के लिए तो ऐसे ही खा लीजिए, ऐसे भी बहुत tasty लगेंगे। देखिए कितने अच्छी तरीके से इसका जो स्टफिंग है वो स्प्रेड हो गया है अंदर। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.
फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।